नमस्कार, आप livecities देख रहे हैं। मैं हूं गरिमा भारती, मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट ज्ञानेश्वर मौजूद है। बिहार की बात के इस एपिसोड में एक बार फिर से हम एक गंभीर मसले पर चर्चा करने जा रहे हैं। मसला इसलिए गंभीर क्योंकि जो चीजें बिहार की राजनीति में हो रही है वो आने वाले भविष्य के लिए काफी खतरनाक साबित हो सकती है और बिहार का नाम इन सभी चीजों की वजह से काफी खराब भी होता है। पहले आपने देखा कि बीजेपी की तरफ से डिप्टी सीएम रेणु देवी ने ऐसी बात कही कि पूरी थूथू हो गई और आज विधानसभा का जब शीतकालीन सत्र चल रहा था, दूसरा दिन था, बाहर में कैसे गुंडे मवालियों की तरफ विधायक लड़ते हुए दिखाई दे रहे थे। संजय सरावगी तो उस समय चुप थे, अपनी शालीनता का परिचय दे रहे थे, लेकिन भाई वीरेंद्र को आपने देखा कि कैसे लहजे का उपयोग कर रहे थे, मिलावटी पैदाइश और पता नहीं क्या-क्या गालियां दे रहे थे। आपको क्या लगता है कि कहाँ जा रही है बिहार की राजनीति और इन नेताओं की बुद्धि क्या भ्रष्ट हो गई है जो ऐसी भाषाओं का इस्तेमाल कर रहे हैं?
देखिए गरिमा जी, आपने बिल्कुल सही कहा, गाली गलौज। देखिए गालियों की भी कई श्रेणियां होती हैं, हल्की गाली, मंझली गाली और बड़ी गाली।
जी।
तो मंझली गाली तक तो पहुंच ही गए लोग। और जो आप कह रही हैं गाली गलौज बिहार की बदनामी, सच ये है ना कि जो पढ़ने वाले हैं वो बिहार से बाहर चले जा रहे हैं और जो बेकार वाले हैं वो बिहार में रह जा रहे हैं।
जी।
तो गाली गलौज को ये लोग संस्कृति बना रहे हैं। हम्म? जैसा मैंने कहा कि हल्की गाली, मंझली गाली, बड़ी गाली, तो मंझली गाली तक तो ये पहुंच गए। अब आगे मां बहन ही तो बचा है सार्वजनिक तौर पर, मां बहन ही करेंगे। और आप संस्कार की बात करें, किसका संस्कार हम ठीक कहें और किसका संस्कार हम ठीक न कहें। देखिए इसका परिवर्तन कैसे होता है। जो ताजा विवाद है, आपने देखा कि शुरुआत हुई लालू यादव के वो बयान से, भगचुनहर वाले बयान से।
जी।
और इधर के दिनों में आपने livecities पर ही एक वीडियो देखी कि पटना में एक रेस्तरा खुला है जहां थीम पेंटिंग हुई है, वहां भगचुनहर लिखा हुआ है, लबरी लिखा हुआ है, लबरा लिखा हुआ है।
जी।
सोचिए कहां जा रहे हैं हम। और आज आपने जो भाई वीरेंद्र और संजय सरावगी के बीच देखा, हरामी, देखिए हरामी और हरामजादा, मैंने उस दिन भी शब्दकोश निकालकर, जो हिंदी की सबसे शब्दकोश है हिंदी का ज्ञान मंडल का, हरामी और हरामजादा का अर्थ बताया था, फिर से बताने की मुझे जरूरत नहीं।
तो भाई वीरेंद्र ने जो आज किया और जो उनकी जुबान थी, वो जुबान गंदी थी, इसमें कहीं कोई शक नहीं है।
न केवल जुबान, पूरा लहजा गंदा, जिस तरह से उंगली दिखाकर धक्का मुक्की।
और हाँ, बॉडी लैंग्वेज, पोस्चर, हाँ हाँ ठीक है ना।
जी
तो कहीं से भी वरीयता, कन्यता, इन सब चीजों का ख्याल नहीं था। और मुझे लगता है कि ये संस्कार किसका किसका कहें। यदि संजय सरावगी कह रहे हैं कि आरजेडी वालों का संस्कार खराब है, तो एक सवाल यह भी पैदा होता है कि रेणु देवी जो बिहार की डिप्टी सीएम है, बीजेपी की वरिष्ठ नेत्री हैं, उनका संस्कार क्या है? और यही वजह रही कि कोई माफी मांगने की बात नहीं कर रहा है।
बिल्कुल
रेणु देवी ने माफी नहीं मांगी। आज ये बवाल बिहार विधानमंडल के परिसर में हो गया, हाँ, इसलिए बात ज्यादा उड़ी हुई है और एक विधायक को कहा गया। लेकिन क्या हरामजादा किसी छात्र नेता के बारे में भी कहा जाना ठीक है, जैसा बिहार की मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री रेणु देवी ने कहा था? उन्होंने कहा माफी मांगी?
बिल्कुल ठीक नहीं है, किसी आम आदमी को भी कहना ठीक नहीं है। आपका क्या अधिकार बनता है कि आप किसी को गाली दें?
हाँ, उन्होंने कहा, उन्होंने कहा माफी मांगी? तो बड़प्पन तो कोई दिखा नहीं रहा है। तो बीजेपी वाले भी वही और ये भी वही, तो हम किसे दूध का धुला कहें? गंगा ही मैली होती जा रही है। हा? और बचा क्या था? पटक कर मारेंगे। विधान मंडल परिसर में पत्रकारों के समक्ष कैमरा ऑन है। कितने ये लोग गिरे हो गए हैं, कितने निर्लज हो गए हैं, कुछ समझ ही नहीं पा सकते हैं आप। और मुझे दुख होता है कि जब ऐसे वार्तालाप और ऐसी कहासुनी, ऐसी बकचक जिसमें गालियों का आदान प्रदान सम्मानित लोग कर रहे हो विधान मंडल परिसर के भीतर, जो बाहर में लोग देख रहे होंगे वे क्या कहते हो? मैं कहता हूं ना कि बुद्धों का प्रदेश बनता जा रहा है। ये जो टैलेंट का प्लान है, प्रतिभा प्लान है, कौन आपके बिहार में आकर रहना चाहेगा? क्या यही गाली सीखने के लिए, यही गाली सुनने के लिए रहना चाहेगा? हमारे नेता कल भाई वीरेंद्र भी मंत्री हो सकते हैं, संजय सरावगी भी मंत्री हो सकते हैं, रेणु देवी तो डिप्टी सीएम है ही। हम्म? रेणु देवी को भी शर्म नहीं आई थी, माफी नहीं मांगी। तो जब हरामजादा हरामी जैसे शब्दों पर मुहर लग रही है, गाली की मंझली श्रेणी जो है और ऊपर जा रही है, भीतर में बड़ी वाली गाली भी दी जाती है, महाबहन वाली गाली भी। तो देखिएगा आप किसी, हाँ हाँ, तो ये पुलिस वाले कहते हैं, गुंडे मवाली कहते हैं, तब तो समझ में आता है, उनकी भाषा उनकी जुबान थोड़ी बिगड़ी रहती है, बाकी रहती है।
हाँ बिल्कुल होगी।
लेकिन ये नेता जो अपने को आदर्श बताते हैं, हम्म, तो कहां जा रहा है बिहार और बिहार की प्रतिष्ठा?
हा? कोई डांटने वाला नहीं है। देखिए, भाई वीरेंद्र ने जब हरामी कहा, भाई वीरेंद्र ने आ, मिलावटी पैदाइश कहा, तो यह भी नहीं कि हाँ उनकी पार्टी के किसी बड़े नेता ने डांटा। और अनर्गल बातें, जैसे कोई कह दे रहा है बगैर प्रमाण के कि तेजस्वी यादव शराब पीते हैं। अरे भाई, आप इतना बड़ा आरोप लगा रहे हैं और इस व्यक्ति के बारे में आरोप लगा रहे हैं, लालू यादव के परिवार के बारे में आरोप लगा रहे हैं, तो आप प्रमाण सहित आरोप लगाइए। ठीक वैसा ही संस्कार इधर से भी दिख रहा है कि नीतीश कुमार गांजा पीते हैं। आपने देखा क्या? और यदि आपने देखा तो इसका प्रमाण क्यों नहीं ला रहे हैं? तो गलथेथरी ये जो है, ये बिहार को बदनाम करने के अलावा कुछ भी नहीं होता है। हा? आप इसका परिणाम, सामाजिक परिणाम भी देखिए। अभी बेतिया में, मोतिहारी में क्या हुआ? जब नेता इस तरीके से लंपट हो जाएंगे, नेताओं की जुबान इस तरीके से गुंडों की जुबान हो जाएगी, तो फिर जो उनके अधीनस्थ हैं और जो पुलिस एजेंसियां हैं वो क्या करेंगी? मोतिहारी में देखा ना कि पुलिस शराब की तलाश में होटल में घुसी, जो होटल में कमरे में महिला थी वो बाथरूम में थी, और इस बात के लिए मजबूर किया गया कि वो टॉवेल में बाहर निकले। मतलब इतना भी इंतजार नहीं किया जा सकता था कि वो स्नान कर लें, प्रॉपर ड्रेस कर पहन लें, इसके बाद। तो ये जो संस्कार खराब होता जा रहा है, इससे बिहार की छवि को किस कदर बट्टा लग रहा है, इस बात की फिक्र किसे नहीं, किसी को भी नहीं। देखिए, पहले जमाने में एक ट्रेनिंग सेशन हुआ करता था, विधायकों के लिए भी, पुलिसकर्मियों के लिए भी, लेकिन सब कुछ खुलेआम हो रहा है। फिर ये ड्राइंग रूम के भीतर कैसी गालियां देते होंगे, मां बहन की गालियां, आप समझ सकते हैं। मुझे इस बात की पक्की जानकारी है कि एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान एक मंत्री ने एक विभाग के प्रधान सचिव को यह कहा कि आप मुझे चूतिया मत बनाइए, मुझे आपसे कहते हुए शर्म आ रही है। और फिर मंत्री का दबाव इतना कि उस प्रधान सचिव को रातों रात हटाना पड़ा था। मतलब गलती भी मंत्री ने की और सजा प्रधान सचिव ने भुगता। हम्म? तो ये संस्कार और जवाबदेही, देखिए अब जनता के प्रति जवाबदेही खत्म होती जा रही है। भाई वीरेंद्र ने जो आज गलती की, उनके वरिष्ठ नेता उन्हें डांट सकते थे
बिल्कुल डांट सकते।
और डांट कर संदेश दे सकते थे। ठीक इसी प्रकार से जैसे रेणु देवी ने हरामजादा कहा छात्रों को, तो वो उनके जो पार्टी के सीनियर लीडर्स हैं वो उन्हें डांट सकते थे।
देखिए, अब मतलब मान सम्मान चाहे देखिए कोई भी व्यक्ति हो, कोई भी छात्र हो, तो इस तरीके से जुबानी और किसी बात की जवाबदेही अब कोई समझते ही नहीं। देखिए, नीतीश कुमार यदि बात करते हैं तो कभी आपने नहीं सुना होगा कि वे अपशब्द बोलते हैं, हा? लेकिन उनके अधीन रहने वाले लोग इस तरीके का व्यवहार कर रहे हैं, चाहे रेणु देवी हो या कोई दूसरे हो। लालू यादव भगचोनहर बोले तो जानते हैं चुनावी मुद्दा बन गया कि दलितों को गाली दी गई, लेकिन जब हरामजादा कहा गया छात्र नेता को तो किसी को भी दुख नहीं हुआ। और अब तो गलती के बाद गलथेथरी, और इस गलथेथरी में राज्यपाल तक शामिल हो गए। जब उनसे सवाल पूछे जाते हैं बिहार के विश्वविद्यालयों का क्या हाल है जिसके कुलाधिपति हुए हैं, कि उनके एक वाइस चांसलर के यहाँ रेड हो रही है, तीस करोड़ रुपए की गड़बड़ी पकड़ी जा रही है, कोई अतुल श्रीवास्तव है जो राजभवन का दलाल बना हुआ है, जिसके नंबर से बिहार के तमाम यूनिवर्सिटीज में रंगदारी चल रही है, उनके नंबर्स आउट हैं लेकिन गिरफ्तारियां नहीं हो रही हैं। राज्यपाल जब दिल्ली पहुंचते हैं और उनसे सवाल पूछा जाता है कि अतुल श्रीवास्तव कौन है और आप पर जो सवाल, जो विश्वविद्यालयों पर सवाल उठ रहे हैं उसका जवाब क्या है, तो वे कहते हैं कि सवाल पूछने वाले से ही जवाब मांगिए। क्या हो गया, कहां चली गई जवाबदेही? हाँ, सब, अरे भाई सवाल आप पर उठ रहा है, सवाल आपके बारे में पूछा जा रहा है, तो जवाब क्या जो चोर है उसी से जाकर मांगे? चोर को ठीक रखने की जवाबदेही आप पर थी, चोर को भर्ती आपने किया है जिन पर चोरी के आरोप लग रहे हैं, हम्म, जो दलाल है उसे संरक्षित करने का आरोप लग रहा है। तो बिहार को तो पता नहीं किस कदर ये लोग बदनाम करेंगे, मुझे बात समझ में नहीं आती है गरिमा जी। बहुत ही मतलब जो हमारे बच्चे स्कूलों में पढ़ रहे होंगे, यूनिवर्सिटीज में पढ़ रहे होंगे, या फिर जो दूसरे प्रदेशों में रहते हैं, दूसरे देशों में रहते हैं, वे अपने बच्चों को क्या समझाएंगे कि हरामी का मतलब क्या होता है, जो हमारे नेता बोलते हैं, हरामजादा का मतलब क्या होता है?
जी। वो अपने बच्चों को बाहर लाएंगे ही नहीं, और शायद इसीलिए नहीं लेकर आते। हम खामखा उनको दोष देते हैं कि आना नहीं चाहते।
हाँ बिल्कुल सही करिए, लेकिन अब क्या है ना, अब तो जो इंटरनेट जो है और जो डिजिटल पहुंच है उसने दुनिया को एक गांव में बदल दिया है। जब बच्चे देखते होंगे बिहार को और सुनते होंगे कि ये भगचोनहर, ये हरामजादा, ये हरामी, तो वो तो जानते नहीं होंगे, उन्हें किसी स्कूल में पढ़ाया नहीं गया होगा।
बिल्कुल।
हाँ, अंग्रेजी की गाली आपको हमने बताया ही था कि उस दिन ग्रीन मैंगो मोर की कहानी हमने आपको बताई थी कि हरामजादा को किस तरीके के ग्रीन मैंगो मोर कहा गया।
जी।
तो वे यदि अपने माता पिता से पूछेंगे कि हरामजादा हरामी, क्या वो समझाएंगे? ये समझाएंगे हा? मिलावटी पैदाइश, अरे आप किस किसको कह रहे हैं? जैसे ही आपने मिलावटी पैदाइश कही, आपने किसी मां को गाली दी।
बिल्कुल।
हाँ, आप गालियों की श्रृंखला में बहुत आगे चले गए। आप किसी की मां को कैसे गाली दे सकते हैं? और मैं संजय सरावगी और भाई वीरेंद्र दोनों को सुन रहा था। भाई वीरेंद्र का कहना था कि वे उन्हें तुमताम कह रहे थे। तो देखिए, संजय सरावगी ने यदि ये गलती की तुमताम, तो वो भी नहीं की जानी चाहिए थी। सीनियरिटी का भी ख्याल रखा जाना चाहिए, मैं मानता हूं एक मर्यादा है, ठीक है ना।
जी।
लेकिन जिस तरीके से भाई वीरेंद्र ने गुंडे मवाली की तरह पटक कर मारेंगे, आप ही पहलवान हैं सबसे बड़ा, हाँ, पटक कर मारेंगे,
उनकी पहलवानी पहलवानी आपने वीडियो में देखी होगी कि कैसे 10 लोग उन्हें संभालने के लिए पीछे पड़े हुए हैं, उन्हें धक्का दे रहे हैं, ऐसा लग रहा था कि
हाँ, नहीं ना, वहां पुलिस वाले भी खड़े हैं, वहां मीडिया वाले भी खड़े हैं, और किसी बात का कोई लोक लाज का शर्म ही नहीं है। वो जान रहे हैं कि क्या बोलता है, ये वीडियो भी बन रहा है, तो आप उनकी मां को गाली दीजिए, वो उनकी मां को गाली देगा। अब देखिए, गालियों की जो सबसे गंदी गाली है वहां जाएगी बात, और इसके बाद क्या होगा, फैटम फैटी होगा।
हम्म।
हम्म, उसके बाद क्या होगा आप और समझ सकती हैं। तो इसे कैसे बचाया जाएगा बिहार को इस कदर बदनाम, मतलब कभी-कभी मुझे शर्म आती है, मतलब अब ये कहने में कि ये बिहार के नेता हैं।
अच्छा, इन्हें ऐसा लगता है क्या कि हम अगर गाली दे देंगे, थोड़ा रफली बात कर लेंगे तो हम ज्यादा दबंग दिखेंगे लोगों के सामने में, ज्यादा पावरफुल दिखेंगे?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वही मोहल्ला का लुच्चा वाला, तो मोहल्ला का लुच्चा और तुच्चा होता है ना चौक चौराहा पर।
ये ये गलतफहमी है क्या उनको? तो लगते कहाँ लगते हैं दबंग? काम से तो दबंग नहीं लगते, काम से तो जैसा काम कर रहे हैं उससे तो बिल्कुल गुंडा मवाली ही बन रहे हैं।
हाँ तो बिल्कुल, अब भाई वही दिखाना ही दिखाना है, आप कहना क्यों चाहते हैं? अरे भाई, किसी ने बालू घोटाला किया, किसी ने फला घोटाला किया, आप तर्क पर बात कीजिए ना। किसने शराब पिया, किसने गांजा पिया, आप प्रमाण लाइए ना। हाँ, पहले निजी जिंदगी में दखल की बात नहीं होती थी, लेकिन यहां तो मिलावटी पैदाइश की बात हो रही है, मां को गाली दे रहे हैं। इस गाली की गंदी जुबान तो वो मां बहन वाली ही है ना। हाँ हाँ, चुल्लू भर बात हो जाती है।
बिल्कुल।
लालू यादव जी दिल्ली जा रहे थे, चुल्लू भर पानी की बात कर दिए। तो क्या क्या बातें हो रही है, और बिहार, बिहार की इमेज की चिंता किसी को नहीं।
कोई इस पर नहीं बात करता है कि बिहार में इंडस्ट्री कैसे लगेगी।
नहीं, मैं क्यों करेंगे बात, ये कोई मुद्दा है भला बात करने का?
इससे कोई वोट मिलता है क्या?
यहाँ तो इससे वोट थोड़ी मिलता है।
इससे वोट थोड़ी मिलता है। वोट तो इससे मिलता है कि कौन किसको हेलीकॉप्टर से मुतबा रहा है और कौन सी आती कौन कहाँ कितनी है, है? तो ये तो विचित्र वाली बात है, मतलब रोना आता है कि क्या करें। देखिए, हम लोग वैसे लोग हैं जो बिहार में काम करते हैं और बिहार को ही अपना सब कुछ दिए हैं। जाने के लिए हम भी बाहर जा सकते थे, आप भी बाहर जा सकते थे, लेकिन हमारे पुराने लोग कहते आए हैं कि जंगल में मोर नाचा किसने जाना।
बिल्कुल।
तो हम लोग समझते हैं कि यहाँ काम करना चाहिए अपनी भूमि के लिए, अपनी मिट्टी के लिए। तो और ऐसे भी लोग हैं, अभी आपको हम बताएं, हम किसी दिन ये करेंगे कि एक न्यूक्लियर साइंटिस्ट है अमेरिका में, डॉक्टर कृष्णपाल सिंह उनका नाम है, कुछ लोग डॉक्टर कृष्णपाल सिंह भी कहते हैं, फ्लोरिडा में रहते हैं, बहुत बड़े आदमी है। मतलब कई गाड़ियां तो कंपनियों ने, उन ऑटोमोबाइल कंपनियों ने उनके लिए ही डिजाइन की है और कई कई करोड़ की गाड़ी है। कहा जाता है कि फ्लोरिडा में कई सौ एकड़ में उनका बंगला है। इंडिया नहीं आए हैं अभी, मतलब पिछले कई साल, पिछले कई साल से। ये भी कहा जाता है कि जब कोरोना चल रहा था तो उन्होंने प्रधानमंत्री, भारत के प्रधानमंत्री को बहुत बड़ी मदद की। रहने वाले बरहिया के,
अच्छा, बिहारी।
अब वे बरही, हाँ बरहिया लखीसराय, अब वे बरहिया के लिए 200 करोड़ रुपए का हॉस्पिटल देने जा रहे हैं अपने पैसे से। तो देखिए, हमारे जो लोग हैं वो अपने प्रदेश के लिए कुछ करना चाहते हैं, लेकिन जो ऐसा माहौल है ना, वो माहौल उन्हें डरा देता है। कहा यह जाता है कि डॉक्टर कृष्णपाल सिंह ने पहले भी कोशिश की थी, लेकिन जो आसपास रहने वाले लोग हैं, योजना तैयार करने में, प्राकलन तैयार करने में जो शुरुआती खर्चे होते हैं उनमें ही कमीशन मार लिया था, इसलिए वो डर गए थे।
जैसे आप, जैसे आपने वो वाली कहानी सुनाई थी कि कोई बहुत बड़ा आदमी अपना स्कूल बनवाना चाहता था लेकिन बनवा नहीं पाया पैसे होने के बाद।
नहीं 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 नहीं, ये तो पटना की मिलर स्कूल की कहानी है ना, ये पटना की मिलर स्कूल की कहानी है।
जी, जी, जी।
अनिल अग्रवाल हैं वेदांता ग्रुप के, समझे, दुनिया की जो बिलियनियर हैं उस लिस्ट में शामिल हैं और बिहार के सबसे धनी व्यक्ति लंदन में रहते हैं, पटना के ही मिलर स्कूल में पढ़े हैं, पाटलिपुत्रा कॉलोनी के रहने वाले हैं और पटना के डाकबंगला चौराहे से उन्होंने अपना व्यवसाय शुरू किया था। तो जब लंदन में हुए होंगे तो किसी दिन उन्होंने इंटरनेट एक्सेस के माध्यम से मिलर स्कूल की तस्वीर देख ली, उन्हें बड़ा रोना आया।
कि ऐसा हो गया मेरा स्कूल, ये हालत है। वे दौलत मतलब अरबों में दान देते रहते हैं। तो उन्होंने एक बहुत ही अपने सीनियर पदाधिकारी को, जो उनके ऑफिसर थे कंपनी के, करोड़ों की सैलरी पर होंगे साल के पैकेज पर, उन्हें बिहार भेजा और कहा कि जाइए मेरे स्कूल की किस्मत संवार दीजिए, तकदीर संवार दीजिए, मुझे नाम नहीं चाहिए, बस स्कूल खूबसूरत दिखे, यह मुझे दिखना चाहिए। अब लेकिन इसके लिए परमिशन की जरूरत थी, पर सरकार ने वो परमिशन भी नहीं दी। वो जो आए थे उनके कंपनी के बड़े टॉप ऑफिसर, उनका जूता पटना में किया गया। तो हमें इसकी चिंता नहीं है कि जो दुनिया में हमारे लोग हैं वो काम करना चाहते हैं। अभी आपने देखा एडी सिंह राज्यसभा के सांसद, वो अपने माता पिता की स्मृति में गरीब बच्चों को पढ़ाते हैं।
जी।
और प्रेरणा कहाँ से मिली? वे न्यूयॉर्क गए थे डॉक्टर से दिखाने, अपना इलाज कराने को गए थे। वहाँ डॉक्टर ने कहा कि आपके पास इतना पैसा है, आप न्यूयॉर्क इलाज कराने आते हैं, आप अपने स्टेट के लिए क्यों कुछ नहीं करते हैं? उन्हें वहाँ उदाहरण मिला कि जो लोगों ने वहाँ पैसा कमाया, किसी ने यूनिवर्सिटी खोल दिया, किसी ने हॉस्पिटल खोल दिया। और आप ही बिहार देखिए ना, आज के नेता, हम पहले के नेताओं की बात कर ले तब विवाद भी होते थे, लेकिन आप बिहार में ही देखेंगे आज वे ही शिक्षण संस्थान जो है किसी न किसी रूप में काम तो कर रहे हैं। राम लखन सिंह यादव शेरे बिहार कहे जाते थे, लेकिन राम लखन सिंह यादव ने कई कॉलेजेस खुलवाए, आज वे कॉलेजेस हैं। बख्तियारपुर में पहला कॉलेज भी उन्होंने ही खुलवाया था, रांची में खुलवाया। सत्येंद्र नारायण सिन्हा, अनुग्रह नारायण सिंह, डॉक्टर नागेंद्र झा, डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा। तो पहले जो नेता थे, और भी ऐसे, मैं अभी हाल में ही एक Facebook पोस्ट पढ़ रहा था कि मोकामा में कॉलेज नहीं था, कॉलेज खोलने के लिए जमीन की जरूरत थी, तो जमीन, बड़ी जमीन चाहिए थी, तो मराची और मोकामा के दो लोग आपस में तन गए कि नहीं, हमारी जमीन अच्छी तो हमारी जमीन अच्छी। हाँ, तो मराची में क्यों खुलेगा, मोकामा में खुलना चाहिए, हम अधिक दान देंगे। ये कहाँ चला गया बिहार? तो इस बिहार को बर्बाद किया है नेताओं ने, गाली से, गलौज से।
देते रहिए, हरामी, पटक कर मारेंगे फल। अरे आपके यहाँ कोई नहीं रहेगा और कोई काम करने नहीं आएगा।
नहीं, मैं तो ये सोच रही हूँ कि दोनों तो एक ही स्तर के हो गए, ये भी विधायक वो भी विधायक।
कोई हाँ
इन लोगों के यहाँ जो काम करते होंगे, जो खाना बनाते होंगे, साफ सफाई करते होंगे, जो माली का काम करते होंगे, उनकी क्या स्थिति होती होगी?
हाँ।
इनकी जुबान पर ये चढ़ा हुआ है, इसलिए जहां तहां ये बातें निकलती है। आप सोचिए कि इन लोगों के साथ वो क्या बर्ताव करते होंगे अपने घर में, अपने काम करने वाले सहयोगियों के साथ।
नहीं नहीं, देखिए क्या है, वो तो बंधुआ मजदूर हो जाते हैं और उन्हें गलत चस्का लगाया जाता है।
हम्म।
जो कमीशन मिला, जो घूस की राशि आई, अब देखिए हमारे आपके लिए एक राशि शायद एक सीमा तक राशि जो है वो बहुत ज्यादा आपको भीतर से उत्साहित नहीं करेगी कि हाँ इस राशि के लिए हम, लेकिन अब जो गरीब तबका है उन्हें कोई एक पहना हुआ स्वेटर भी दे देता है ना तो वो बहुत खुश हो जाता है। हम्म। घर जाते वक्त पुराने कपड़े दे देता है तो बहुत खुश हो जाता है। आपके घर का प्रेशर कुकर खराब हो गया है, मतलब बहुत खराब नहीं हुआ है, लेकिन आप फैशन के हिसाब से उसे नया कर रही हैं और जो नई चीजें आई हैं उससे अपग्रेड कर रही हैं। यदि आप जाते समय तो वहां देखिए, वहां चस्का, वहां इस बात का लोभ और लालच पैदा किया जाता है कि देखो तुम हमारे साथ रहोगे। और आप देखिएगा जो इन नेताओं के जो स्टाफ होते हैं वो और बिगड़े होते हैं। देखिए अभी रेणु, रेणु देवी के गार्ड का ही वो वीडियो वायरल हुआ। वो महिला क्या है क्या नहीं है, हम इस पर विवाद पर नहीं जाते हैं, लेकिन गार्ड की तमीज देखिए, बस इसलिए ना कि वो डिप्टी सीएम का गार्ड है, उसको कोई बिगाड़ नहीं सकता है। महिला से किस तरीके से बात कर रहा था, महिला के चरित्र पर मैं कोई बात नहीं कर रहा हूँ, उस महिला का पूर्व इतिहास क्या है, वर्तमान इतिहास क्या है, लेकिन वीडियो में तो गार्ड का चरित्र दिखाना। तो बस माँ बहन की गाली अब आने वाले दिनों में नेताओं से सुनने को तैयार रहिए और देखिएगा बिहार को पता नहीं कहाँ ले जाएंगे ये लोग। और जो पढ़ने लिखने वाले लड़के हैं ऐसे में तो बिहार रहने वाले नहीं हैं, उन्हें जीवन में अपने लिए बनना है, अपने भविष्य के लिए बनना है, तो वे क्यों रहेंगे, जाने दीजिए। यहाँ बेबस, लाचार और बेकार लोग ही रह जाएंगे।
लेकिन हम निराश नहीं होंगे, हम कोशिश करते रहेंगे कि इन मुद्दों को उठाते रहें और बिल्कुल, और तब तक जब तक इन जैसे लोगों को शर्म ना आए कि वे कहाँ पर खड़े होकर किन से बात कर रहे हैं।
आवाज उठाते रहेंगे, आवाज उठाते रहेंगे, बिल्कुल।
आप बताइए, लोकतंत्र के मंदिर में खड़े होकर जहां से इनकी रोजी रोटी चलती है, इनका पूरा, इनकी पूरी जिंदगी चलती है, वहां पर खड़े होकर वो इस तरह की भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, ना ही आम जनता इसे बर्दाश्त करेगी और ना ही हम जैसे लोग बर्दाश्त करेंगे। तो आने वाले समय में ऐसे, अ, मुद्दे और ना उठे, इस तरह की बातें और ना हो, इसका ख्याल नेताओं को रखना होगा, वरना आने वाला समय बताएगा कि उनका भविष्य कैसा हो सकता है। जनता भी जवाब देना जानती है। Live cities के साथ आप बने रहे। बिहार की बात के इस एपिसोड में फिलहाल इतना ही। अगर ये वीडियो आप Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, साथ ही साथ हमें Twitter पर जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।
धन्यवाद।